हम यह तो जानते हैं कि Paytium से किसी bank account में कैसे transfer किया जाता है लेकिन हम यह नहीं जानते कि कैसे Paytium से Google Pay में कैसे payment किया जाता है तो आएए इस वीडियो में हम देखते हैं कैसे हम Paytium से अपने Google में payment करते हैं दोस्तों मेरा नाम है सलमार और आप देख रहे हैं Technology Micro Channel सब्सक्राइब कर देजे चैनल को क्योंकि मैं आपके लिए डेली ऐसे टेक वीडियो लेकर आता रहता हूं ठीक है तो आए देखते हैं तो इसके लिए हमें Beneficiary का UPI ID चाहिए यानि जिसको हम पैसा भेज रहे हैं उसका UPI ID चाहिए ठीक है तो मुझे मेरे दोस्त में भेजा है WhatsApp नमबर पर अपना UPI ID गूगल पे का तो हम मैं उसे open करके copy कर लेता हूं यहां से ठीक है पहले आपको UPI ID मगा लेना होगा इसा ही ठीक है तो यह देखी UPI ID है नीचे तो मैं उसे प्रेक्स करता हूं और उपर copy का अपसर है वहाँ पर क्लिक करके मैं copy कर लेता हूं ता कि मैसेज copy हो चुका है फिर हम इसको close करके हम Paytium application को open करते हैं फिर हमें सीधे home page पर यह दिख रहा UPI money transfer ठीक है UPI money transfer साथ पर साथ हो वहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो ऐसा interface आ जागा फिर हम क्लिक करें इंटर नेम और mobile नंबर वहाँ पर हम प्रेस करेंगे प्रेस करेंगे तो ऐसा आ जागा इंटर नेम मुबाइल नंबर और UPI ID तो जो हमें UPI ID copy किया था उससे हम यहाँ पर लॉंग प्रेस करेंगे देर तक दबाय रहेंगे तो आ जागा मिस्टर राम पिसन निशाथ जो भी नाम रहेगा वा आ जाएगा UPI ID सब कुछ आ जाएगा फिर होगा अमाउंट यहां पर अमाउंट अब क्या भेजना चाहते हैं क्या सेंट करना चाहते हैं एक ही रुपया एक्जांपल के लिए मुझे से नहीं करना था ठीक है यहाँ सा सब्सक्राइब करेंगे यहां सब्सक्राइब करेंगे यहां सब पूरा डिटेल देख सकते हैं क्या हुआ क्या देखिए टू मिस्टर राम के सब्सक्राइब क्या है अकाउंट नंबर सब कुछ आ जागा है यह फेसी वगरा सब कुछ यूपी आई रेफ्रेंस नंबर आ गया टाइमिंग डेट वगरा सब कुछ आ ठीक है हमारा ट्रांजेक्शन सक्सेस्फुल हो चुका है आई